वैसे तो अगर हमारे अंदर confidence है ना तो वो बिना किसी एफर्ट के हमारी Body Language से अपने आप ही रिफ्लेक्ट हो जाता है। सिमिलरली अगर हम अंदर से confident नहीं फील करते ना तो इसका पता भी हमारी Body Language को देखकर बहुत दूर से लगाया जा सकता है। और जब हमारा confidence लेवल दिखने में ही लो लगता है तो हमारी personality भी वीक और अनअट्रैक्टिव लगती है। हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर शिखा और इस वीडियो में मैं आपके साथ टेन Body Language secrets और साथ ही साथ उनको यूज़ करने का राइट तरीका आपके साथ शेयर करूंगी, जिनको कि बहुत इजीली फॉलो करके ना आप अपने आप को ज़्यादा confident अपीयर करवा सकते हो, जिससे कि आपकी personality पहले से ज़्यादा attractive अपीयर होगी और आप अपने बेटर वर्जन के ना एक स्टेप और पास आ जाओगे। मगर वीडियो शुरू करने से पहले इनके साथ मेरा ये फेस आज पहली बार देख रहे हो तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी quality of life को इंप्रूव करके हमें हमारे Higher Self से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. सबसे पहला Body Language secret जिससे कि हम confident अपीयर होते हैं वो होता है आई कॉन्टैक्ट करना। ये हमने बहुत बार सुना है, लेकिन आई कांटेक्ट करें कैसे? क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम आई कांटेक्ट जब कर रहे होते हैं ना, हम करते करते आई कांटेक्ट अनकंफर्टेबल फील करते हैं और समझ में नहीं आता कि क्या राइट तरीका है जिससे कि हम आई कांटेक्ट करें। लेकिन आई कांटेक्ट होता भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कम्युनिकेशन का बहुत क्रूशियल पार्ट होता है ये, क्योंकि अगर हम आई कांटेक्ट नहीं करते, नज़रें चुराते हैं, इधर उधर देखते हैं, तो उससे हम confident अपीयर नहीं होते। सामने वाले को ऐसा लगता है कि हम उसकी बात में इंटरेस्टेड नहीं है या फिर हम कुछ अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं उनके साथ। तो राइट तरीका क्या हो जिससे कि हम भी कंफर्टेबल फील करें और सामने वाला पर्सन भी कंफर्टेबल फील करे, उसको यही ना लगे कि हम उसको घूरते चले जा रहे हैं। तो उसका तरीका ये है कि एक तो हमको बहुत सॉफ्ट आई कांटेक्ट रखना है, हमें पूरी आइज़ को ऐसे खोल कर और ऐसे एक टक नहीं देखते रहना है। दूसरा, हमको अपनी आइज़ को मूव करते रहना है, उसके ये सॉफ्ट ट्रायंगल वाला जो एरिया है उस पर, और जहाँ पर भी एक जगह पे हम फोकस करें तो थ्री टू फाइव सेकेंड्स के लिए फोकस करें और फिर उसके बाद जो हम अपना फोकस है उसको चेंज कर सकते हैं टाइम टू टाइम। रहे वो सॉफ्ट ट्रायंगल वाले एरिया पे, जैसे हम कई बार उनके आईब्रोज के ऊपर फोकस कर सकते हैं, हम उनकी जब आई कांटेक्ट प्रॉपर करना हो आइज़ में तो हम उनके आई के कलर को नोटिस कर सकते हैं, इस एरिया पे हम उनके देख सकते हैं। तो इससे जब हम अपना फोकस चेंज करते रहेंगे ना तो हम कंफर्टेबल फील करेंगे आई कांटेक्ट करने में, जिससे कि हम ज़्यादा confident अपीयर होंगे और हमारी personality भी attractive लगेगी। दूसरा Body Language secret है स्माइल करने का। स्माइल हमें इसलिए करनी है क्योंकि जब हम स्माइल करते हैं तो हमारे ब्रेन के पास ये सिग्नल जाता है कि हम ना अंदर से खुश हैं, और जब हम अंदर से खुश होते हैं तो हम ज़्यादा रिलैक्स्ड फील करते हैं, कंफर्टेबल फील करते हैं, जिससे कि हम नेचुरली confident अपीयर होते हैं। लेकिन सिर्फ स्माइल करना ही सीक्रेट नहीं है, उसके भी कुछ और Secrets हैं कि राइट तरीके से हमें स्माइल करनी कैसे है जिससे कि हम confident अपीयर हों। ऐसी नहीं स्माइल करनी हमको ही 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 करके, ऐसे करके हमें स्माइल नहीं करनी है, बहुत लाइट स्माइल करनी है। सेकेंड, हमको ना हमारी आईज से भी स्माइल करना है साथ में। देखो ये डिफरेंस होता है, अगर मैं सिर्फ ऐसे स्माइल करूँ और दूसरा मैं अपनी आई से भी स्माइल करूँ। तो जब हम अपनी आई से स्माइल करते हैं तो हमारे ये वाला जो एरिया होता है जिसको क्रो फीट कहते हैं ना यहाँ पे, वो भी यहाँ पर थोड़ा सा वो श्रिंक होता है, वहाँ रिंकल्स से आते हैं। तो जब हम इस तरीके से स्माइल करते हैं ना आई से, तो उससे हम अपेयर होते हैं कि असली में दिल से स्माइल कर रहे हैं। थर्ड रूल ये है स्माइल करने का कि जब हम स्माइल करें ना तो ऐसा ना हो कि हम स्माइल करते हुए ही एंटर कर रहे हैं और हमारी जो स्माइल है वो हट ही नहीं रही है फेस से। हमको वेट एंड स्माइल का रूल फॉलो करना है कि जब हम अंदर आए, जब हमारा किसी से आई कांटेक्ट हो हम तब स्माइल करें, जब हमें कोई किसी से इंट्रोड्यूस करवाए हम तब स्माइल करें, जब कोई हमारे साथ हैंडशेक करे, हमें ग्रीट करे, हम तब स्माइल करें। फिर थोड़ा सा पॉज लें और फिर स्माइल करें जब हमसे कोई बात कर रहा हो या बात करते हुए स्माइल करें। और जब हमको स्माइल नहीं करनी हो ना, जब स्माइल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम बात नहीं कर रहे, कोई किसी और के बारे में बात कर रहा है, कुछ और ग्रुप में डिस्कशन चल रही है, तो हम लाइटली अपनी आईज़ पे स्माइल रख सकते हैं इस तरीके से, जिससे कोई हमारी तरफ देखे तो ये ना लगे कि हम इस तरीके से बहुत गुस्से में या बोर या फिर डरे हुए से। थर्ड है अपनी Body Language को हमें ओपन रखना है, क्योंकि जो ओपन Body Language होती है उसका मतलब है कि सामने वाला पर्सन जो है ना वो बहुत ज़्यादा confident है। क्लोज Body Language होती है, मोस्टली फीमेल्स की क्लोज Body Language होती है, क्योंकि हम ना शुरुआत से ही हम श्रिंक रहते हैं। हम सोचते हैं कि जब कोई बुक मिल जाए उसको इस तरीके से पकड़ के रख लो, मतलब छुप जाओ किसी भी तरीके से। ओपन Body Language वो होती है कि जो हमारा अपर एरिया है ना, एब्डोमेन से लेके हमारे नेक तक का जो ये एरिया है, उसको हमको हाइड नहीं करना अपने हैंड से इस तरीके से फोल्ड करके, या फिर कोई बुक रख कर, या फिर कोई अपने पर्स को टाइटली पकड़ कर, या फिर हम कोई ग्लास हाथ में हमने पकड़ा हुआ है हम उसको हाथ में पकड़ लेते हैं। क्योंकि इसका मतलब ये होता है कि हम इनसिक्योर फील कर रहे हैं, हम अनकंफर्टेबल हैं और हम बस ये चाहते हैं कि बस मौका मिले और हम कहीं जाकर छुप जाएं। लेकिन confident body language वो होती है जो ओपन होती है, जो छुपने की कोशिश नहीं कर रही होती। इसलिए हमको जो हमारे एब्डोमेन से लेके जो नेक का एरिया है उसको कभी भी हाइड अप करने की कोशिश नहीं करनी है, जिससे कि हमारी Body Language क्लोज नहीं ओपन लगे और हम ज़्यादा confident अपेयर हों। नेक्स्ट हमको ना ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करनी है। जैसे हम किसी चेयर पे बैठे हुए हों, अगर बिल्कुल श्रिंक होकर, आपने देखा होगा जो भी बहुत ज़्यादा लो confident होंगे ना, वो हमेशा ये कोशिश करेंगे कि रूम में बिल्कुल कोने में जाकर खड़े हो जाएं, बिल्कुल ज़रा सी जगह लेकर वो बैठते हैं, बस इस तरीके से बैठ जाएंगे जाके। अगर हम confident अपेयर होना चाहते हैं तो हमको ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करनी है। जब हम खड़े भी हों तो अपनी प्रॉपर स्पेस ऑक्यूपाई करके खड़े हों हम, हमारे जो हैंड्स के gestures हों उससे हम स्पेस यूटिलाइज कर रहे हों आसपास की, हमारी बिलोंगिंग्स जो हों हम उनको प्रॉपर रखें, ये नहीं कि अपनी गोदी में ही रखकर उनको इस तरीके से कर कर बैठ गए, वो भी एक तरीके से फिर वही क्लोज्ड Body Language वाली बात हो गई। अपना पोस्चर भी इस तरीके से नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल श्रिंक होकर खड़े हैं, पोस्चर भी हमारा बिल्कुल बैक स्ट्रेट होनी चाहिए, शोल्डर्स भी हमारे प्रॉपर स्पेस ऑक्यूपाई कर रहे हों, हम चिन हमारी हाई हो। इसको रूल ऑफ एक्सपेंशन कहते हैं कि हम जितना एक्सपैंड करेंगे ना खुद को, उतने ज़्यादा हम confident अपेयर होंगे। नेक्स्ट Body Language secret जो कि हमको confident अपेयर करवाएगा वो है अपने जो आईब्रोज है ना उनको यूज़ करना।
बात करते हुए हम आईब्रोज को अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपने एक्सप्रेशंस को और अपनी जो हम बात कर रहे हैं उसको और इंटेंसिफाई करने के लिए, जिससे कि हम और ज़्यादा confident अपेयर होते हैं। अगर आप उसको यूज़ करना चाहते हो तो आप कई तरीके से उसको यूज़ कर सकते हो। जैसे कि कोई बहुत इंटेंस सिचुएशन है तो आप इस तरीके से उसको आईब्रोज को अपनी आपस में जोड़ने की कोशिश करके इस तरीके से सुन सकते हो बात को, अच्छा ऐसी बात, ओह बहुत बुरा हुआ। अगर आप किसी की बात पे हैरान होते हो तो आप इस तरीके से करते हो, क्या ऐसी कैसी बात। किसी को अगर आपने बोलना हो कि आपकी बात को वो ध्यान से सुने तो आप इस तरीके से बोलते हो। आपने कई बार टीचर्स को नोटिस किया होगा बोलते हुए ना कि मेरी बात सुनो ध्यान से। इसी तरीके से जब आप खुश होते हो आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा खुश हो, आप सरप्राइज होते हो वाओ। अलग अलग तरीके से ना हम अपनी आईब्रोज को यूज़ कर सकते हैं अपनी कन्वर्सेशन में, अपने कम्युनिकेशन में, जिससे कि वो जो हमारी बात की और हमारे इमोशंस की इंटेंसिटी को और ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करती है, जिससे कि हम और ज़्यादा confident अपेयर होते हैं और वो हमारी personality को भी और ज़्यादा attractive बनाते हैं। और एक सीक्रेट और बताऊं कि अगर आप आई कॉन्टैक्ट करने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होते ना, थोड़ी थोड़ी देर के बाद आपकी आईज मूव ऑन कर जाती हैं, तो आप अगर अपनी आईब्रोज से इंटेंसली सुनोगे ना किसी बात को, तो अगर थोड़ी थोड़ी देर के लिए आप आईज को इस तरीके से इस तरीके से मूव भी कर रहे होगे तो भी आप आईब्रोज के थ्रू ये एक्सप्रेशन दे सकते हो कि मैं ना सोच रही हूँ आपकी बात को ही, और वो सोचते सोचते ही मेरी आईज़ की मूवमेंट हो रही है, लेकिन मैं हूँ आपकी बात में पूरी इंटरेस्टेड। तो इस तरीके से देखो हमारी आईब्रोज का भी हमारी Body Language को confident बनाने में कितना रोल होता है। अब नेक्स्ट हमारी Body Language को confident बनाने में जिसका रोल आता है वो होता है हमारा हेड। जब हम किसी से बात कर रहे हों या जब हम किसी की बात को सुन रहे हों तो हमें अपने हेड की भी थोड़ी बहुत मूवमेंट्स करते रहने चाहिए, उससे ना हम ज़्यादा रिलैक्स्ड और confident अपेयर होते हैं। जैसे कि अगर हम किसी की बात को अग्री कर रहे हों या ये मैसेज देना चाहते हो कि हम तुम्हारी बात को सुन रहे हो तो हम इस तरीके से हेड को नॉड कर सकते हैं। और एक अगर हम अपने आप को attractive दिखाना चाहते हैं ना तो उसमें आता है हेड टिल्ट, कि जब आप अपने हेड को टिल्ट करते हैं ना थोड़ी देर के लिए बात करते हुए या किसी की बात को सुनते हुए, तो उससे क्या है कि जो हमारी ये नेक होती है ना ये एक्सपोज होती है। और साइकोलॉजिकल लेवल पे अगर देखा जाए तो जो हमारी नेक होती है इसकी जो स्किन होती है ये सबसे ज़्यादा थिन होती है, यानी कि इसको सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है। तो अगर हम अपनी नेक को एक्सपोज कर देते हैं तो इसका मतलब होता है कि हम बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, हम बहुत ज़्यादा confident हैं। अगर हम अपने हेड को टिल्ट करते हैं किसी से बात करते हुए, साथ ही साथ हमारी Body Language ओपन भी होती है ना, तो उससे हम बहुत ज़्यादा confident और बहुत ज़्यादा attractive अपेयर होते हैं। नेक्स्ट Body Language secret है बात करते हुए अपने हैंड्स के gestures को यूज़ करना, यानी कि जब हम बात कर रहे हो किसी से तो हमारे जो हैंड्स होते हैं ना उनका बहुत बड़ा रोल होता है हमारे मैसेज को स्ट्रांगली दूसरे के सामने रखने के लिए, हमारी बात को ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करने में। जैसे कि अगर मैं बोलूँ कि आज मैं आपके साथ ना बहुत बड़ी बात शेयर करने वाली हूँ, या फिर अगर मैं आपके साथ कहूँ आज मैं आपके साथ बहुत बड़ी बात शेयर करने वाली हूँ, दोनों में डिफरेंस है, क्योंकि जब मैंने अपने हैंड के मूवमेंट्स को यूज़ किया ना उस बात को एक्सप्लेन करने के लिए, उसका जो इफेक्ट होता है वो बिना हैंड मूवमेंट्स की कही हुई बात से ज़्यादा होता है। तो ऐसे में हम ज़्यादा confident अपेयर होते हैं, हमारी बात को भी सामने वाले पर्सन ज़्यादा अच्छे से सुन पाते हैं। लेकिन हैंड मूवमेंट्स के भी कोई रूल्स हैं, ऐसा नहीं है कि हम बात कर रहे हैं और हम करते चले जा रहे हैं बात को हैंड्स को ज़बरदस्ती यूज़ करके। कई चीज़ें हमको इसमें ध्यान में रखनी है कि पहला, जो हमारे हैंड्स है ना वो हमेशा हमारी जो पाम्स हैं वो विजिबल होनी चाहिए। अगर हम अपनी मुट्ठियों को बंद करके रखते हैं या फिर हम इस तरीके से हैंड्स अपने पीछे छुपा लेते हैं पाम्स को, या हम पॉकेट में रख लेते हैं, या हम इस तरीके से रख लेते हैं, इससे क्या हुआ, हमारी जो पाम्स हैं वो विजिबल नहीं है। अगर हम जाएँ एंशिएंट टाइम्स में बहुत, तब क्या होता था कि लोग ना शिकार करते थे और कभी वो वो एक दूसरे को भी मार देते थे। तो ऐसे में ना अगर हमें किसी पे ट्रस्ट करना हो तो हम तब ट्रस्ट करते थे जब उसके पाम्स विजिबल हो। हमको अगर उसके हैंड्स नहीं दिखते थे तो हम उस पर शक करते थे। अब शिकार तो हम नहीं करते, हम दूसरे पर्सन को ऐसे ही तो नहीं मारते रहते, अपने हाथ में कुछ लेके घूमते। लेकिन कहीं ना कहीं ना वो साइकोलॉजिकल लेवल पे ह्यूमन बींग्स के अंदर रह गई बात कि अगर हमें पाम्स विजिबल होते हैं किसी पर्सन के तो हम उस पर ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। अदरवाइज ना हमको ये शक ही होता रहता है कि ऐसी क्या बात है कि अपने हाथ को छुपा रहा है। जैसे कि अगर मैं अपने हैंड्स को इस तरीके से पीछे छुपा कर रखूँ थोड़ी देर के लिए, तो आपको भी क्यूरोसिटी होगी ना कि ऐसा क्या है इसके हैंड में कि ये छुपाती जा रही है। लेकिन वही हैंड्स अगर सामने आ जाएंगे, विजिबल होंगे, तो फिर वो क्यूरोसिटी नहीं होगी और मेरी personality और ज़्यादा attractive अपीयर होगी। तो पहला रूल तो ये है कि हमारे पाम्स विजिबल होने चाहिए। दूसरा ये है कि हमारे जो हैंड्स के gestures इस रीजन में रहते हैं, अगर हम नीचे करेंगे बहुत ज़्यादा उससे हैंड मूवमेंट्स तो वो attractive नहीं लगेगा और ना ही उसकी तरफ किसी का ध्यान जाएगा। और अगर हम इतनी ऊपर ऊपर हैंड मूवमेंट्स करेंगे तो वो भी अनअट्रैक्टिव लगेगा, वो भी ऐसा लगेगा कि हम पता नहीं कुछ प्रिटेंड करने की कोशिश कर रहे हैं, हम मतलब नकली नकली से अपेयर होंगे। लेकिन हमारे जो हैंड मूवमेंट्स इस रीजन में रहते हैं तो हम ज़्यादा confident अपेयर होते हैं और इससे जो सामने वाला पर्सन है वो हमारी एक्चुअल बात से डिस्ट्रैक्ट नहीं होता, मतलब हमारे हैंड मूवमेंट्स उसको डिस्ट्रैक्ट नहीं करते, हम बस उसको अपने हैंड मूवमेंट्स को यूज़ कर रहे होते हैं अपनी बात में जो इमोशंस हैं उनको और ज़्यादा इंटेंसिफाई करने में। कभी-कभी हमको बहुत बड़ी कोई बात बतानी हो तो हम कभी-कभी इस लेवल पर भी आकर अपने हैंड मूवमेंट्स कर सकते हैं, लेकिन पूरी बात ही हम इस तरीके से अगर करके करेंगे तो जो हमारी personality है वो बिल्कुल भी attractive नहीं लगेगी। तीसरी बात यह है कि अगर हम बहुत रिलैक्स रहना चाहते हैं, हमने अपने पॉकेट्स में भी हैंड्स रखे हैं, तो भी अगर हमारा थंब विजिबल रहता है ना कि बाकी फिंगर्स पॉकेट में हो लेकिन हमारे थम्स अगर विजिबल हो, उससे भी हम confident ही अपीयर होते हैं। नेक्स्ट body language secret ये है कि हम सबकी ना अपनी एक प्रेफर्ड साइड होती है हमारी बॉडी की। आपने कई बार नोटिस किया होगा कि सेल्फी क्लिक करते हुए ना हम मोस्टली एक ही साइड से अपनी जो सेल्फी होती है वो क्लिक करते हैं, या फिर हम ग्रुप फोटोग्राफ में भी हो ना तो जैसे ही फोटोग्राफ क्लिक होने लगती है तो हम फटाफट से आकर अपनी प्रेफर्ड साइड पे आ जाते हैं, क्योंकि हमें ये लगता है कि हमारी ना एक पर्टिकुलर एंगल से जो पिक्चर होती है वो ज़्यादा अच्छी आती है। तो वो हमारी बॉडी का जो प्रेफर्ड एंगल होता है ना वो हमारी प्रेफर्ड साइड होती है।
अगर हम उसी साइड पे लोगों से खड़े होकर बात करेंगे ना, जो हमारी प्रेफर्ड साइड है, यानी कि जब लोगों से हम साइड पे किसी से बात कर रहे हो तो हमारा वो वाला एरिया विजिबल ज़्यादा हो सामने वाले को, हमको उस तरफ देखकर बात करना, तो हम ज़्यादा confident अपीयर होते हैं क्योंकि उस टाइम पे हम रिलैक्स्ड और कंफर्टेबल होते हैं। लेकिन अगर कोई पर्सन उसके ऑपोजिट साइड पे हो तो हम अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, जिससे कि हमारी Body Language भी confident नहीं रहती। जैसे कि मेरी प्रेफर्ड पोजीशन है लेफ्ट, मैं मोस्टली जो अपनी पिक्चर्स क्लिक करती हूँ वो लेफ्ट एंगल से क्लिक करती हूँ। तो अगर मेरे कोई लेफ्ट साइड पे है तो मैं यहाँ से बात करने में बहुत कंफर्टेबल फील करती हूँ उनके साथ, लेकिन अगर कोई मेरी राइट साइड पे है तो वो मेरे लिए ऑकवर्ड हो जाता है। राइट साइड पे अगर मैं उनसे बात करना चाहूँ तो मैं अनकंफर्टेबल फील करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि मुझे कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ रहा है इस तरफ देखकर बात करने में। इसलिए अगर आप चाहते हो कि आप ज़्यादा रिलैक्स रहो, ज़्यादा confident अपीयर हो, तो आपको ये सीक्रेट हमेशा ध्यान में रखना है। हमेशा अपनी जो प्रेफर्ड साइड है ना उस पर आ जाओ। तो मेरी प्रेफर्ड साइड है कि मैं ना राइट साइड पर रहकर बात करूँ। आपकी प्रेफर्ड साइड क्या है कमेंट करके मेरे साथ शेयर ज़रूर करना। और अगर हम आमने सामने बात कर रहे हो ना तो हम इस चीज़ को इमेजिन कर सकते हैं, हल्का सा हेड टिल्ट करके या हल्का सा साइड लेकर के हम जो सामने प्रेफर्ड पोजीशन है ना उसी से ही सामने वाले से बात करें। नेक्स्ट Body Language secret है डीप ब्रीदिंग करना, क्योंकि जब भी हम टेंस्ड होते हैं ना, हम confident नहीं फील कर रहे होते, तो हमारी जो ब्रेथ होती है ना वो बहुत शैलो हो जाती है, बहुत जल्दी जल्दी सांसें चलती हैं, जो हमारी हार्ट बीट होती है वो बहुत तेज़ हो जाती है। तो हमको ना उसको रिलैक्स करना है, स्लो डाउन करना है, ताकि हमारे जो मसल्स हैं, फेशियल मसल स्पेशली, वो रिलैक्स्ड हो, क्योंकि जब वो रिलैक्स्ड होंगे तो हम ज़्यादा confident अपीयर होंगे। तो उसके लिए हमको डीप ब्रीदिंग करनी है, लेकिन ऐसे नहीं करनी कि सबके सामने हम बिल्कुल इस तरीके से डीप ब्रीदिंग करनी शुरू कर दें और उनको ये लगे कि ये तो अनुलोम विलोम कर रहे हैं सामने खड़े होकर और तेज़ तेज़ आवाज़ें आ रही हैं। बहुत शांति से, बहुत आराम से हमको धीरे धीरे ब्रीदिंग करनी है, स्लो ब्रीदिंग पे फोकस करना है, डीप ब्रेथ्स पे फोकस करना है। तो उससे आप रिलैक्स्ड फील करोगे। जब आप रिलैक्स्ड फील करोगे तो ऑटोमेटिकली आप confident अपीयर होगे। नेक्स्ट Body Language secret ये है कि हमको वो पूरी कोशिश करनी है जिससे कि हम कंफर्टेबल फील करें अपनी स्किन में, अपनी बॉडी में। अब हम कई बार कई कपड़े ऐसे होते हैं जिसमें हम कंफर्टेबल नहीं होते, हम फिर भी फैशन को फॉलो करने के चक्कर में हम वो पहन लेते हैं या इंप्रेशन जमाने के चक्कर में पहन लेते हैं और हम कंफर्टेबल उसमें होते नहीं। उससे क्या होता है कि हमने इतने पैसे खर्च कर लिए उन कपड़ों पे, फिर भी हमारी Body Language जो है वो बिल्कुल डल, बिल्कुल वीक हो गई और हमारी personality उसकी वजह से अनअट्रैक्टिव दिखी। इसलिए हम जो भी पहने वो पहने जिसमें हम कंफर्टेबल फील करते हो, चाहे वो बहुत ज़्यादा बड़े ब्रांड का ना भी हो, लेकिन अगर हम उसमें कंफर्टेबल फील करेंगे तो हम attractive भी अपेयर होंगे। ऐसी वो एसेसरीज, वो मेकअप प्रोडक्ट्स यूज़ करना, उतना ही मेकअप करना जितना कि हम कैरी करते हुए हमें कंफर्टेबल फील हो, हैवी फीलिंग ना हो कि मैंने कुछ बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा अप्लाई किया हुआ है, हमारा सारा ध्यान उसके ऊपर ही ना रहे कि मेरी जो आई लैशेज़ है वो हैवी हो रही है, मेरा जो आई लाइनर है वो तो नहीं स्मज हो जाएगा कहीं।
तो इन चीज़ों को हमें ध्यान रखना है। और वो चीज़ें जिनको यूज़ करते ही ना हमको एकदम से confidence का बूस्ट मिलता है, जैसे कि कई बार कोई परफ्यूम्स या कोई फ्रेगरेंस ऐसी होती है जिसको यूज़ कर लो, फ्रेश फ्रेश सा माइंड होता है, जिससे कि हम confident फील करते हैं, वो ज़रूर यूज़ करने चाहिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा। या कोई एफर्मेशंस ऐसी हों जिनको रिपीट करने से हम confident फील करते हैं, तो वो एफर्मेशंस हमें अंदर बोल लेनी चाहिए। कुछ पावर पोजेज ऐसे होते हैं जिनको कि अगर हम प्रैक्टिस कर लें तो उससे भी हम कंफर्टेबल फील कर सकते हैं। यानी हर वो चीज़ जिससे हम ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, जिसको पहन के या यूज़ करके हम ज़्यादा confident फील करते हैं, हमें उनको ही यूज़ करना है। और बाकी वो सारी चीज़ें जिसमें हम अनकंफर्टेबल होते हैं उनको धीरे धीरे यूज़ करना हमें बंद कर देना है, जिससे कि जो हमारी Body Language है वो रिलैक्स्ड कंफर्टेबल होगी, जो कि अल्टीमेटली हमारी personality को पहले से ज़्यादा attractive बनाएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और नेक्स्ट वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए कमेंट करके मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay blessed, stay smiling, नमस्ते।